अच्छा अब ये मुझे बताओ ये जो स्टिक्स हैं ये जो काड्या हैं कितने काड्या हैं बताओ ये कितने हैं हमारे अठरा काड्या तो तुम लोग को क्या करना है अब इसके बनाने हैं तुम्हारे हिसाब से कितने भी तुम उसमें से इस्तेमाल कर सकती हो बस उसके मसावी हर जो भी ग्रूप है उसमें मसावी मसावी काड़ियां आने चाहिए बनाओ तुम चारों मिलके कि देखो कितने ग्रूप बने ने सकते हैं कि Graham है इब से खुआथे ऑफमारे पास 18 इस अगैंड रहे ढ़ अगर हम दो-दो के घ्रू अच क्रुए आथने बन जाएंगे जाएंगे जाने मिल चुस्रिफ कि इस तरहां से दो-दो की अच्छा तुमने तीन तीन के बनाए ग्रो ठीक है बनाओ अच्छा तो हरे ग्रो में कितने लिये तुमने तीन लिये कितने ग्रो बन गए तीन मसावी घ्रो बनाएंगे तो इस अच्छा क्या कोई और भी तरीशे से हम उसके ग्रो बना सकते हैं तुम प्राय करके देखो तुम को सुष्च करो तुमने कितने के बनाए शेठेके तुम बनाओ तुम कितने ले रही हो तो लेकिए क्या हो गा है चार की तुमने ग्रोव बनाए कितने ग्रोव ने हैं लेकिन एटो कारें चाहिए हमारे और भी रह गया इसका क्या मतलब हुआ कि अठरा को हम शाफ से घ्रोव में दखसिम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं तो हमको क्या करना पड़ेगा कुछ और सोचना पड़ेगा सोच और कुछ कि तीन गुरूप बनेंगे बनाओ कैसे बहुत अच्छे तो यहां पर क्या होगे हमारे छे चे के अगर हम गुरूप बनाए तो कितने गुरूप बनेंगे तेन तो तुम देखा, जब हमने दो लिया था, दो काड़ों का ग्रूप लिया था, तब हमारे नौ ग्रूप बने थे, फिर हमने तीन काड़ों का लिया था, तब हमारे छे ग्रूप बने थे, अब जब हम छे काड़ों का ले रहे थे, तब हमारे तीन ग्रूप बने थे, लेकिन हम दोनों का जरब करेंगे तो क्या आएगा वो अठरा ही आएगा नौ जरब दो अठरा इस तरह से हम क्या कर सकते हैं हमारे जो भी अदद है उसको हम मसावी मसावी अलग अलग अददों में बाढ़ सकते हैं ठीक है समझ आया